टाशी देलेक और नमस्कार। Tibettv के हिंदी प्रसारण में स्वागत है। Tibettv के साप्ताहिक हिंदी समाचार में हम दर्शकों को परम पावन Dalai Lama, वर्तमान तिब्बत के परिस्थिति, निर्वासन में तिब्बत तथा तिब्बत मुक्ति साधना के संदर्भ में वैश्विक कार्यक्रमों का जानकारी उपलब्ध कराते हैं। आपके साथ मैं हूं तेंजिन पेलजोर। देखिए इस सप्ताह के प्रमुख खबर। परम पावन Dalai Lama जी का भारत की विरासत, करुणा एवं अहिंसा विषय पर संबोधन। परम पावन Dalai Lama जी ने संयुक्त राष्ट्र द्वारा परमाणु हथियारों को रोकने की संधि की प्रशंसा की। तिब्बती महिला लामों की चीनी जेल में कठोर यातना झेलने के कारण हुई मौत। Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay का तिब्बत एक अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में नए सामाजिक एवं राजनीतिक विकास विषय पर संबोधन। अमेरिका के सांसद जोश हावले द्वारा तिब्बत के समर्थन में प्रस्ताव। चीनी शासन द्वारा तिब्बत में गरीबी मुक्त अभियान के दावे पर विशेषज्ञों ने सवाल उठाए। अब सुनिए समाचार विस्तार से। गत 26 October 2020 को परम पावन Dalai Lama जी ने इंडिया इंटरनेशनल सेंटर एवं फाउंडेशन फॉर यूनिवर्सल रिस्पॉन्सिबिलिटी द्वारा आयोजित भारत की विरासत, करुणा एवं अहिंसा विषय पर संगोष्ठी को संबोधित किया।
Good morning.
इस अवसर पर फाउंडेशन फॉर यूनिवर्सल रिस्पॉन्सिबिलिटी के महासचिव श्री राजीव मेहरोत्रा ने परम पावन Dalai Lama जी का स्वागत किया। इसके साथ ही India international centre के अध्यक्ष Shri N N Vohra ने Bharat सरकार में अपने सेवा के दौरान परम पावन दलाई Lama जी के साथ लंबे संबंध को याद किया, जो परम पावन Dalai Lama जी के तिब्बत से पलायन कर भारत में पहुंचने से शुरू हुआ था।
In the world today. In welcoming His Holiness, I have being joined by the senior-most active member of the IIC, Namaskar once again, Your Holiness. Nariman is also the senior most practicing advocate.
अपने संबोधन में परम पावन Dalai Lama जी ने कहा कि पिछले इकसठ वर्षों से Bharat मेरा घर रहा है।
Now,
यथापि हम तिब्बती हैं और हमारे चेहरे भारतीयों से अलग होंगे, परंतु मानसिक रूप से हम भारतीय हैं।
happy. Television. Then Vipassana.
वास्तव में सातवीं शताब्दी में तिब्बत के नरेश ने चीन के तंग वंशा के साथ गहरा संबंध होने के बावजूद उन्होंने तिब्बती लेखन के लिए भारतीय Devanagari लिपि मॉडल को चुना है।
Vipassana. Vaibhashika. Ah. Vaibhashika. Vaibhashika, Sautrantika, and Chittaamrita, and Madhyamika. Eventually, you see different. Uh,
उसके बाद की कई दशकों से तिब्बत के Naresh ने चीनी बौद्ध शिक्षक के मौजूदगी में भी भारत के Nalanda विश्वविद्यालय के विद्वानों जैसे शांता रक्षिता को तिब्बत में आमंत्रित किया था।
he advised to Tibetan emperor, look India, all major world different tradition live together in this country.
परिणाम स्वरूप मैं और मेरे साथी तिब्बतियों की बुद्धि भारतीय विचार से भरी है।
And because of India's tradition, Indian Muslim.
उन्होंने कहा कि एक मनुष्य के नाते वह इस समझ को बढ़ावा देने की कोशिश करते हैं कि मानवता को करुणा एवं अहिंसा जैसे भारतीय परंपरा की जरूरत है।
So now, if you come,
एक अधिक शांतिपूर्ण दुनिया विकसित करने के लिए मानसिक शांति की जरूरत है, जिसे प्राप्त करने के लिए अहिंसा और करुणा की आवश्यकता है।
uh, we Tibetan, all our mind filled by Nalanda thought, Indian thought. And then usually now these days I'm saying this physical survived with Indian dals, Indian rice, Indian chapati. <laughs> So mentally, physically, I describe as a uh, son of India, Indian citizen, like that. And then more important, I'm uh, longest guest of Indian government. <laughs> uh, so, so now I'm very, very happy is having talk uh, uh, with my Indian friend.
इसी 26 अक्टूबर 2020 को परम पावन Dalai Lama जी ने संयुक्त राष्ट्र द्वारा परमाणु हथियारों को प्रतिबंध लगाने की संधि पर बयान दिया है। अपने बयान में उन्होंने कहा कि परमाणु हथियारों को खत्म करने की एक प्रचारक के रूप में मैं संयुक्त राष्ट्र के 50 सदस्य देशों द्वारा परमाणु हथियारों के निषेध पर संधि का स्वागत करता हूं। यह वास्तव में ऐतिहासिक है और मानवता के भविष्य के लिए भी बहुत ही अच्छी पहल है। यह विवाद को निपटाने के लिए अधिक प्रभावी कदम है। मैं संयुक्त राष्ट्र तथा इसके सदस्य देशों की प्रशंसा करता हूं जिन्होंने इस संधि को संभव बनाया है। हम सभी परमाणु मुक्त विश्व चाहते हैं। वास्तव में हमें आपसी समझ और संवाद से विवाद को सुलझाना चाहिए। अमेरिका स्थित ह्यूमन राइट्स वॉच की रिपोर्ट के अनुसार तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र के दीरू काउंटी के नक्चू शहर की तिब्बती महिला लामो को चीनी हिरासत में अमानवीय यातना दिए जाने के कारण निधन हो गया है। ह्यूमन राइट्स वॉच ने चीनी अधिकारियों से तिब्बती महिला लामो की हिरासत में मौत की जांच तथा उनकी बाई को रिहा करने का आग्रह किया है। लामो और उनके भाई थरपा को चीनी अधिकारियों ने निर्वासन में रह रहे अपने परिजनों को पैसा बेचने के आरोप में जून में हिरासत में लिया था।
ह्यूमन राइट्स वॉच के चाइना निदेशक सोफी रिचार्डसन ने बताया कि तिब्बती चारवाहे लामो भी अन्य तिब्बती कैदियों की तरह हिरासत में क्रूर दमन और यातना का शिकार हुई है और इसी से उनकी मौत हुई है। वैसे भी अपने परिजनों को पैसा भेजना चीनी कानून में कोई आधिकारिक अपराध नहीं है। चीनी अधिकारियों ने तिब्बत के अंदर और बाहर रहने वाले तिब्बतियों के बीच संपर्क को राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए कथित रूप से खतरा माना है। पिछले हफ्ते तिब्बत की राजधानी ल्हासा में एक प्रेस वार्ता के दौरान तिब्बत में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के प्रमुख वू यांगजी ने तिब्बत में गरीबी मुक्त अभियान की सफलता की घोषणा की थी। ज्ञातव्य है कि चीनी शासन द्वारा तिब्बती इलाकों में गरीबी मुक्त अभियान दरअसल तिब्बती राष्ट्रीयता, सांस्कृतिक पहचान, भाषाई अधिकार को नष्ट करना तथा हजारों चरवाहों को शहरों में बसाने का षड्यंत्र है। ब्रिटेन स्थित लोकतांत्रिक फोरम द्वारा तिब्बत एक अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में नए सामाजिक एवं राजनीतिक विकास विषय पर ऑनलाइन संगोष्ठी का आयोजन किया गया था। इस संगोष्ठी की अध्यक्षता लेखक और बीबीसी न्यूज के एशिया संवाददाता हम्फ्री हॉकले ने की थी।
Talking to us from Dharamsala, uh, where the Tibetan government in
संगोष्ठी के मुख्य वक्ताओं में केंद्रीय तिब्बती प्रशासन के Sikyong डॉक्टर Lobsang Sangay, ब्रिटेन के तिब्बत पर सर्वदलीय संसदीय मंच के अध्यक्ष टिम लॉकटन, लेखक और स्वतंत्र शोधकर्ता कैट सॉन्डर्स तथा जेएनयू के पीएचडी शोधकर्ता आपा लामो शामिल थे।
Uh, heard is that you said Beijing has guns. Um,
अपने संबोधन में डॉक्टर Sangay ने इस बात पर जोर दिया कि यदि चीन को उसके गलतियों के लिए जिम्मेदारी नहीं ठहराते हैं तो हमारा लोकतंत्र सिद्धांत खतरे में आ जाएगा।
for the uh, kind introduction and uh, democracy uh, for the privilege. Uh, actually, I'm here uh, at uh, Quarantine Center
उन्होंने कहा कि या तो हमें चीन को बदलना होगा या चीन हमें बदल देगा।
in the U.S. yesterday, and this is the uh, Tibet Administration Quarantine.
उन्होंने कहा कि तिब्बत समस्या का समाधान नहीं होने के कारण भारत तिब्बत सीमा पर चीनी घुसपैठ जारी है।
Given the importance of the forum, uh, I am so uh, thank you very much, audience, uh, for your uh,
यदि तिब्बत समस्या का समाधान होता है तो एशिया में शांति और स्थिरता कायम रहेगी।
the forum. I didn't quite uh, get to hear your
जब तक तिब्बत का मुद्दा नहीं सुलझ जाता तब तक भारत चीन के बीच तनाव जारी रहेगा।
and uh, only thing that I've heard is that you said Beijing.
अमेरिका के सांसद जॉर्ज हावले ने अमरीकी सेनेट में चीनी साम्यवादी पार्टी द्वारा तिब्बत में बलपूर्वक श्रमिक शिविर बनाने तथा धार्मिक आजादी को नष्ट करने की विभिन्न उपायों की निंदा करते हुए प्रस्ताव प्रस्तुत किया है।
And work bound this country together. It's time to face the facts. Over the last 40 years, our economy has been those at the top, the wealthy or if you have a job in Silicon Valley or an expensive and prestigious
इस प्रस्ताव में तिब्बती बौद्ध धर्म, विशेषकर परम पावन Dalai Lama जी के पुनर्जन्म मामले में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की हस्तक्षेप की कड़ी निंदा की गई है।
इसमें अमेरिका सरकार की तिब्बत नीति और समर्थन अधिनियम 2002 का समर्थन करने का आह्वान किया है। इसी के साथ आज की खबर यही समाप्त होती है। अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे। मुझे दीजिए आज्ञा। टाशी देलेक।